पूरा मामला एजी ने बताया है आरूपी संजीव की पतनी से भी पूस्ताच एजी की टीम ने की है रीता लाल सीजी पूस्ताच कर रही है रीता के नाम पर संपती का ट्रांजेक्शन हुआ जो पूस्ताच में खुलासा हुआ है दो दिन से रिमांड पर संजीव और जहांगीर दोनों है और दोनों से इडी पूस्ताच लगातार कर रही है मंत्री के OST संजीव लाल और उनके सहाइक जहांगीर आलम के रिमांड का आज दूसरा दिन है तो बता देखी पूस्ताच में ग्रामिड विकास विभाग में फैले भ्रस्टाचार की पूल खुल रही है अब संजीव के पतनी रिता लाल से भी E.D. पूस्ताच कर रही है संजीव लाल और जहांगीर आलम के गरपतारी पर E.D. ने जानकारी देते हुए कई खुलासे किये हैं और E.D. ने इसे मनी लॉंटरिंग से जुड़ा हुआ पूरा मामला बताया है E.D. की टीम ने मंत्रुई आलमगीर आलम के O.S.D. संजीव लाल और उनके सहाइक जहांगीर के ठीकानों पर भी छापे मारी किती जिसमें 37 करोड से ज़ादा कैश जब तक किया गया था और देखिए इस मामले में एक एक कड़ी कैसे सामने आगे बढ़ती चली गई अब तक क्या कुछ हुआ है वो एक कराप करके आपको बताते हैं तो राची में E.D. की दबिश लगतार देखने को मिल रही है सबसे पहले राची में E.D. की दबिश देखने को मिली जहां से पूरा कैश का अंड सामने आया इंजीनियर विकास कुमार के ठिकाने पर E.D. की टीम पहुंसती है रिज होता है उसके बाद मुन्ना सिंग के ठिकाने पर भी E.D. ने बड़ी कार रवाई की और मुन्ना सिंग के ठिकाने से भी कैश बरामद होता है संचीव लाल के घर पर भी E.D. कार रवाई करती है उसके बाद जहांगीर आलम जिनके घर से 37 करोड बरामद हुआ उसके बाद संचीव लाल को E.D. ने गिरपतार किया और इस गिरपतारी के बाद से पूस्ताज भी लगतार चल रही है E.D. ने जहांगीर आलम को भी गिरपतार किया और बता दे कि संचीव लाल के दपतर से 2 लाग कैश E.D. के टीम ने बरामद किया बिल्डर राजियू के ठीकाने पर भी E.D. पहुंची और वहाँ पर भी छापे मारी की गई बिल्डर राजियू के ठीकाने से भी करोडो रूपे जब तकिये गए धन कुवेर, संचीव लाल और जहांगीर से जहां एक तरफ E.D. रिमांड के दूसरे दिन पुष्टाच कर रही है तो वहीं संचीव लाल की पतनी रीता लाल को भी आज E.D. ने बुलाया है फिल्हाल रिता लाल जो है, वो E.D. दफ्तर पहुंची है और यहां पर E.D. के सवालों का जवाब फिल्हाल वो देती होई नज़र आ रही है सहाब तोर से जो जानकारी है, उसके अनुसार जो अकूद संपत्ती जो है उनके द्वारा अकूद संपत्ती कठा की गई थे, और इसी फेहरिस्त में करीब 37 करोर से अधिक की रकम जो है वो E.D. ने छापेमारी में बरामत की, तो वही कई संपत्ती के कागजात, ट्रांसपर पोस्टिंग से संबंदित कागजात के साथ साथ कई अन्य आपत्ती जनक जो कहा जाए, तो दस्तावेद जो है, वो बरामत किये गए हैं, जिनके आधार पर E.D. की टीम जो है, वो लगातार पूस्टाच कर रही है, सोर्सेज की जगानकारी खंगाल रही है, तो वही कई ग्रामिन विकास विभाग के जो इंज सवाल करते हैं, उसके जवाब से वो E.D. के अधिकारियों को कितना संतोष्ट कर पाती है, रितालाल अपने वकील के माध्यम से यहाँ पर पहुंची है, और फिलहाल E.D. के अधिकारियों के सवाल का जवाब दे रही है, वाची से न्यूज एटीन पले उम्प्रकाश और न्यूज एटीन समबादाता, उम्प्रकाश हमारे साथ फोन लाइन पर भी जुड़े हैं, उम्प्रकाश दूसरा दिन और पूस्ताच इन से कीज आ रही है, अब इनके पतनी से भी पूस्ताच हो रही है, किस तरीके से अब नए जो खुलासे वो हो रहे है, मले यूज और लॉंडरिंग का जो मामला है, व अब इटी ने बताया है, यूज पुरकॉल जस तरह से इस पूरे मामले में कैश की बरामद ये होई है, ये पूरा मामला मनी लॉंडरिंग से चोड़ चुका है, और ईडी भी के द्वारा अगर बास की जाये, तो इस पूरे माम वो किस तरह से जिनरेट करते हैं ये निविदाओं के माध्यम में किस तरह से कमीशन का खेल होता है और ये कमीशन जो शेक्ट होते हैं इसमें कौन-कौन से लोग शामिल होते हैं किनकी मदद लिजाती है और ये पैसों का बंदर बाट किन-किन लोगों तक जाता है ये कमाम जो हैं वो उनके द्वारा किये जा रहे हैं और इसी फेहरिस्ट में अगर बात की जाए तो इस पूरे मामले में रीता लाल को भी तलब किया गया है आज उनसे भी करीब पांच घंटे जो पूस्ताच जो है वो की जा चुकी है अभी भी वो एडी दफसर के अंदर ही मौजू है और तमाम जो पूस्ताच का सिलसला है वो जारी है फिलाल इस पूरे नेकसस को डिकोड करने में एडी की जो अधिकारी है वो लगे हुए हैं और कहीं न कहीं जो चले बिलकुल उम्रकाश तो बड़े खुलासे हो रहे हैं और चलिए हमारे साथ बने रही अगली खबर पर